हेलो एवरीवन, आज मैं लेकर आई हूँ हाई प्रोटीन हेल्दी और टेस्टी चना पोहा। यह पोहा आपके वेट लॉस में बहुत मदद करेगा। बहुत ही सिंपल recipe, इसे बनाने में बहुत आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हम पोहा भिगा लेंगे। मैंने यहाँ पे तीन चौथाई कप पोहा लिया है, मतलब एक कप से थोड़ा कम पोहा है। इसे हम एक बोल में ले लेंगे। अब इसमें हम खूब सारा पानी ऐड करके इसे एक दो बार पानी से अच्छे से वॉश कर लेंगे। थोड़ा बहुत डस्ट वगैरह होगा ना पोहा में, वो निकल जाएगा। अब इसमें हम फिर से पानी ऐड करेंगे और इसे हम दो से तीन मिनट के लिए पानी भिगोकर छोड़ देंगे, जिससे जो पोहा है ना वो नरम हो जाएगा। कभी कभी पोहे को नरम होने में समय भी लग जाता है। तो जब भी आप पोहा भिगाइएगा ना, बीच बीच में एक दो बार चेक कर लीजिएगा एक पोहा प्रेस करके। पोहे को भिगोए हुए मुझे लगभग दो मिनट हो गए हैं। इतना निकाल कर चेक कर लेंगे। ये देखिए, ये आराम से प्रेस हो जा रहा है, इसका मतलब यह बिल्कुल रेडी है। अब इसका सारा पानी हम छान लेंगे। पानी छानने के बाद इसे हम साइड में रख देंगे। अब फटाफट से पोहा बना लेते हैं। एक कढ़ाई में एक चौथाई कप कच्चा मूंगफली डाल देंगे। सो मैं इस मूंगफली को बिना तेल या घी के भून रही हूँ। आप चाहें तो इसमें थोड़ा सा तेल या घी ऐड कर लें। मूंगफली को हमें पूरा पकने तक भूनना है। अगर आप इस recipe को नाश्ते में बनाना चाहते हैं तो मूंगफली को रात में ही या पहले ही भून कर रख लें, जिससे आपका समय बचेगा। या आप चाहें तो इस recipe को बिना मूंगफली के बना सकते हैं। इसी के साथ मूंगफली अच्छे से भुन गया है। अब गैस को बंद कर देंगे और इस मूंगफली को कढ़ाई से निकाल लेंगे। सेम कढ़ाई में दो से तीन चम्मच ऑयल ले लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम रखना है। जब ऑयल हल्का गर्म हो जाएगा तब इसमें एक चौथाई चम्मच जीरा और एक चौथाई चम्मच राई डाल देंगे। दोनों ही चीज़ें अच्छे चटकने लगी हैं, तेल अच्छा गर्म है। अब इसमें फटाफट से दो बारीक कटी हुई हरी मिर्च ऐड करेंगे। इसके साथ ही में दो छोटे साइज़ का बारीक कटा हुआ प्याज ऐड करेंगे। अब इस प्याज को हम तब तक भुनेंगे जब तक कि जो प्याज है ना ये हल्के सॉफ्ट ना हो जाए। प्याज को जल्दी भुनना है तो गैस की फ्लेम को मीडियम हाई कर दीजिएगा और लगातार चलाते हुए भुनिएगा। इसी के साथ प्याज अच्छे से भुन गया और प्याज हल्के सॉफ्ट हो गए हैं। अब इसमें एक बारीक कटा हुआ टमाटर ऐड करेंगे। टमाटर को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और मिक्स करने के बाद इसे हम दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे। जो हम रेगुलर पोहा बनाते हैं उसमें हम टमाटर नहीं ऐड करते हैं, पर ये जो पोहा है ना इसमें हम काबुली चने का इस्तेमाल कर रहे हैं, तो टमाटर ज़रूर ऐड करिएगा, बहुत बढ़िया टेस्ट आएगा पोहे में। टमाटर को हमें गलाना नहीं है, बस दो से तीन मिनट के लिए भुनिएगा, हल्के से सॉफ्ट हो जाए। टमाटर को दो से तीन मिनट पकाने के बाद अब इसमें हम मसाले ऐड करेंगे। आधा चम्मच हल्दी, आधा चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर, इसकी जगह आप रेगुलर लाल मिर्च पाउडर ऐड कर सकते हैं। इन मसालों को फटाफट से प्याज टमाटर के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को लो कर दीजिएगा ताकि जो मसाले हैं वो जले ना। अब इसमें तीन चौथाई कप उबला हुआ काबुली चना ऐड करेंगे और इसके साथ में ही स्वाद अनुसार नमक ऐड करेंगे। अब सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। आप देख सकते हैं मिक्सचर काफ़ी ज़्यादा ड्राई है। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसमें हम एक चौथाई कप पानी ऐड करेंगे और सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ध्यान रखिएगा पोहा को हमें ड्राई रखना है तो बहुत ज़्यादा पानी नहीं ऐड करिएगा और ढकिएगा नहीं, खुला पकाना है इसे। इस तरीके से थोड़ा सा पानी डाल के पकाएंगे ना तो चने में बहुत ही बढ़िया फ्लेवर आ जाएगा। अब इसे हम मीडियम फ्लेम पर दो से तीन मिनट के लिए पकने देंगे या फिर इसे तब तक पकाइएगा जब तक ये जो मिक्सचर है थोड़ा ड्राई ना हो जाए। ध्यान रखिएगा ढकना नहीं है। इसी के साथ चने अच्छे से पक गए हैं। आप देख सकते हैं मिक्सचर थोड़ा ड्राई हो गया है। इसने मसाले भी अच्छे से एब्जॉर्ब कर लिए हैं। अब इसमें जो हमने पोहा भिगो कर रखा था ना उसे ऐड कर देंगे। गैस की फ्लेम को लो रखिएगा। पोहे को जेंटली बाकी चीज़ों के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। बनाकर देखिएगा ये पोहा बहुत ही टेस्टी बनता है। आप इसे टिफ़िन में ले जा सकते हैं। आप चाहें तो इस पोहे में चने की मात्रा को बढ़ा भी सकते हैं। चने की वजह से यह पोहा हाई प्रोटीन पोहा हो जाता है। आपका पेट अच्छे से भर जाएगा। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसे हम एक मिनट के लिए ढककर लो फ्लेम पर पकने देंगे। एक मिनट बाद ढक्कन हटा देंगे। अब इसमें बारीक कटे हुए धनिया के पत्ती ऐड करेंगे और आधे नींबू का रस ऐड करेंगे। अब इन सारी चीज़ों को पोहे के साथ अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स करने के बाद अब इसे हम दो मिनट के लिए ढककर लो फ्लेम पर पकने देंगे। दो मिनट हो गए हैं, ढक्कन हटा देंगे। अब गैस को बंद कर देंगे और इसी के साथ हमारा हाई प्रोटीन चना पोहा बिल्कुल रेडी है। रेगुलर पोहा तो आप हर बार बनाते हैं, एक बार इस तरीके से हेल्दी और टेस्टी पोहा बनाकर देखिए, आपको बहुत पसंद आएगा। इसे बनाना भी बहुत आसान है और इसमें मसाले भी कुछ खास नहीं है। लास्ट में मैं इसके ऊपर थोड़ी सी मूंगफली रख रही हूँ, आप लाइक करें तो रखिए वरना स्किप कर सकते हैं। मूंगफली से हल्का क्रंची फ्लेवर मिल जाता है इस पोहे को। अगर आपको recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।